तो गाइस जैसे कि आपको पता ही है कि Facebook page पे भी पैसा कमाया जा सकता है। अगर आप Facebook page पे video upload करते हो तो उससे भी आप लोग YouTube की तरह पैसा कमा सकते हो। जैसे YouTube में video upload करने से पैसा अर्न होता है, ऐसे ही यहाँ पर Facebook page पे भी video upload करने से आप पैसा कमा सकते हैं। जैसे YouTube में मोनेटाइज मिलता है, ऐसे ही यहाँ पर Facebook page पे भी मोनेटाइज मिलता है। तो Facebook page पे पैसा कमाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक कॉन्टेंट बना के उस पर video upload करना होगा। तो आज के इस video पे मैं आपको बताऊंगा कि Facebook page पे video kaise upload करते हैं। और अगर आपको नहीं पता है कि Facebook page कैसे क्रिएट करते हैं तो आपको ऊपर आई बटन पे video मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं कि आपको Facebook page कैसे बनाना है। और आज की इस video पे मैं आपको सिखाऊंगा कि आप Facebook page पे प्रॉपरली सही तरीके से video kaise upload कर सकते हैं। तो video में आगे बढ़ने से पहले मेरे video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। उसी के साथ आप लोग बेल का आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप Facebook page पे video kaise upload कर सकते हो।
तो गाइस Facebook page पे video upload करने की सबसे बेस्ट तरीका है यहाँ पर Creator Studio से। अगर आप यहाँ पर Creator Studio को डाउनलोड कर लेते हो तो आप इससे बहुत ही आसानी तरीके से Facebook page पे video upload कर सकते हो। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप चाहो तो आप प्ले स्टोर से भी यहाँ पर डायरेक्ट जाके डाउनलोड कर सकते हो Creator Studio लिखकर। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वाले ऐप को यहाँ पर ओपन करेंगे। और गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब यहाँ पर आप फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे इस ऐप को तो आपको सबसे पहले अपने फेसबुक से यहाँ पर लॉगिन करना होगा, जिस वाले फेसबुक पे आपका पेज है, ठीक है। और वो करने के बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ पर नीचे भी देख सकते हो कि मैंने ये video जो है यहाँ पर upload करके रखा है, आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं। तो गाइस चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे इस पे upload करेंगे अपनी video को, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ऊपर आप देख सकते हो पेंसिल का आइकन, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो video लिखा है, फोटो लिखा है, लाइव लिखा है और टेक्स्ट भी लिखा है। आप जो भी चाहो यहाँ पर पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर video को पोस्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर video पे क्लिक करूँगा और video पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरा गैलरी ओपन हो जाएगा और जो भी यहाँ पर video आप upload करना चाहते हो उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक video को सिलेक्ट कर लेता हूँ। हाँ, सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप अभी यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा जो video है वो यहाँ पर आ चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हो video टाइटल, तो इस पर आपको video का जो टाइटल है वो यहाँ पर आपको देना है। जैसे कि मैं मेरा टाइटल दे देता हूँ how to add thumbnail, ऐसे करके मैंने यहाँ पर टाइटल दे दिया। और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा स्पेस देना है और इसके बाद यहाँ पर आपको हैश लगाना है और यहाँ पर हैशटैग यूज़ करना है। जैसे यहाँ पर मैं हैशटैग यूज़ कर रहा हूँ थंबनेल, ऐसे आपको यहाँ पर हैशटैग यूज़ करना है। इससे क्या होगा, आपका जो video है उसको ज़्यादा बूस्ट मिलेगी, ठीक है। और इसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले जो टाइटल है इसको यहाँ पर कॉपी करना है।
सिर्फ टाइटल को, ठीक है। टाइटल को कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको यहाँ से पेस्ट कर देना होगा और यहाँ पर डन कर देना होगा। डन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा जो टाइटल है वो भी लग चुका है और जो डिस्क्रिप्शन है वो भी यहाँ पर लग चुका है। और इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, थंबनेल ऐड करना होगा, ठीक है। तो थंबनेल ऐड करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो ऐड लिखा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर अपलोड इमेज पे क्लिक कर देना है और यहाँ से जाके आप कोई भी एक थंबनेल को सिलेक्ट कर लेना। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक थंबनेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक थंबनेल सिलेक्ट कर लिया है, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए सिलेक्ट किया है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा जो थंबनेल है वो भी यहाँ पर ऐड हो चुका है, आप अभी यहाँ पर देख सकते हो। और इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ऊपर भी नेक्स्ट लिखा है, नीचे भी नेक्स्ट लिखा है, ठीक है। आपको कोई भी एक नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो पब्लिशिंग ऑप्शन लिखा है, इस पर अगर यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीन ऑप्शन है, एक है पब्लिश नाउ, एक है शेड्यूल और एक है सेव एज ड्राफ्ट। तो आप यहाँ पर अगर आप पब्लिश करना चाहते हो तो पब्लिश नाउ पे क्लिक करोगे और अगर यहाँ पर आप शेड्यूल सेट करना चाहते हो तो शेड्यूल पे सेट कर देंगे। और इसके बाद आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद आपको क्या करना है, आप अभी देख सकते हो कि मेरा जो पोस्ट है वो शेड्यूल में लग चुका है। और इसके बाद आपको पब्लिश पे क्लिक कर देना है। ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, नीचे भी क्लिक कर सकते हैं। तो गाइस पब्लिश पे क्लिक करने के बाद आपको जो वीडियो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस ऐसे ही आपको यहाँ पर Facebook page पे video upload करना है। बहुत ही आसान है Facebook page पे video upload करना। और इस वाले ऐप पे आप यहाँ पर टैग लगा नहीं सकते, ठीक है। अगर आपको टैग भी लगाना है तो आपको एक आई बटन पे video मिल जाएगा, उस पर जाके उस वीडियो को देख लीजिएगा और उसके बाद आपको टैग लगाना भी आ जाएगा। और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। जो मैंने सबसे पहले बताया था उस वाले वीडियो का लिंक भी मिलेगा और इस वाले वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा। वहाँ से जाके उस वीडियो को भी आप लोग देख सकते हो अगर आपको नहीं पता है।
तो गाइस I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। उसी के साथ आप लोग बेल का आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देना, ठीक है, ताकि आप लोगों को आने वाला वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।